जब भी दोस्तों हम नर्सरी जाते हैं वहाँ पे हमें अलग-अलग तरह के पौधे देखने को मिलते हैं और जो कुछ प्लांट्स रहते हैं उनको बड़े गमले की ज़रूरत रहती है जिसमें वो आसानी से ग्रो कर सकें। पर कुछ पौधे ऐसे भी होते हैं सिर्फ चार या पाँच इंच के गमले में भी अगर आप लगाओगे बहुत अच्छे तरीके से ग्रो करेंगे। तो आज हम ऐसे ही पौधों की बात करेंगे जो मैंने खुद अपने गार्डन में लगा रखे हैं। सबसे पहले दोस्तों हमारे पास है स्नेक प्लांट या सेंसिवेरिया प्लांट। ये दोस्तों बहुत अच्छा एक प्लांट है जिसको आप लगा सकते हैं सिर्फ चार या पाँच इंच के गमले में। और सबसे बढ़िया इसका ये भी एक कारण है कि ये हवा को भी शुद्ध करता है, इस वजह से आपको ये पौधा ज़रूर लगाना चाहिए। सिर्फ चार या पाँच इंच के गमले में आप लगा सकते हैं। अगर आप एक बड़ा गमला लेंगे उसकी जगह छः से सात पौधे आप छोटे-छोटे गमलों में लगाएंगे तो आपके पास वैरायटीज़ भी बहुत ज़्यादा हो जाएंगी और ये ग्रो भी अच्छे तरीके से करेंगे। क्योंकि अगर आप इसको एकदम से ज़्यादा बड़े गमले में लगाएंगे इसके पौधे गल सकते हैं, छोटे गमले में ये बहुत अच्छे तरीके से जैसे आप देख सकते हो चल सकता है। यहाँ पे दोस्तों हमारे पास है फर्न प्लांट, कॉटन फर्न है ये। वैसे आप कोई भी फर्न की वैरायटी रहती है उसको चार या पाँच इंची के गमले में लगा सकते हैं। मैं ये सभी पॉट्स इसलिए लेकर आया था क्योंकि मेरे पास इतनी ज़्यादा जगह नहीं है कि मैं बड़े-बड़े गमले लगा सकूं, और कुछ पौधे जो मैंने देखे हैं या फिर मुझे सजेस्ट किए गए हैं कि आप छोटे गमले में लगा के देखिए, तो उनमें से ही ये सभी पौधे हैं जिनमें से फर्न एक प्लांट है जो बहुत बढ़िया तरीके से ग्रो करता है। ये भी दोस्तों हवा को शुद्ध करता है, आप इस पौधे को भी लगा सकते हैं। सुबह की एक दो घंटे की धूप में ये बहुत अच्छे से चलता है और इसकी और सारी वैरायटीज़ भी होती हैं जिनको आप चेक कर सकते हैं, नर्सरी में भी ले सकते हैं। ये दोस्तों हमारे पास है पेपरोमिया प्लांट। ये भी एक बहुत अच्छा प्लांट है जैसे आप देख सकते हो। इसके पत्तों की शेप बहुत अलग रहती है और इसको मैंने पहली बार ऐड किया है। मेरे पास हालांकि बहुत सारी दूसरी वैरायटीज़ भी हैं। तो ये भी बहुत बढ़िया तरीके से हमारे यहाँ पे बहुत कम मिट्टी में चल रहा है। सिर्फ आप कह सकते हैं जैसे हम आठ इंच के गमले में मिट्टी लेते हैं उससे पाँच गुना कम मिट्टी इस गमले में आती है और उसमें भी ये बहुत बढ़िया तरीके से ग्रोथ दिखा रहा है। तो इस पौधे को भी आप छोटे गमले में लगा सकते हैं। इसकी मिट्टी दोस्तों जब आप बनाने जाएंगे तब उसमें थोड़ा सा सैंड ज़्यादा मिक्स कीजिए, अराउंड फिफ्टी परसेंट। यहाँ पे हमारे पास है Croton प्लांट। ये भी बहुत आसानी से चल जाता है। हालांकि जब ये पौधा बड़ा हो जाता है इसको ट्रांसप्लांट करना ज़रूरी है, पर मेरे पास जैसे छोटे पौधे हैं तो इनकी ग्रोथ मुझे इनमें बहुत बढ़िया तरीके से दिख रही है। ये ज़रूरी नहीं है कि जैसे मैं आपको पॉट्स बता रहा हूँ चार या पाँच इंची के आपने गमले ही लेने हैं। काफ़ी बार हमारे घर में किचन में बहुत सारी ऐसी चीज़ें रहती हैं जो प्लास्टिक कंटेनर्स में आती हैं, उनको आप खाली करके उनमें पौधे लगाइए तो उसके साथ क्या रहेगा, हमें फेंकना भी नहीं पड़ेगा और उसका हम रीयूज़ कर सकते हैं। उससे बढ़िया बात कुछ नहीं होगी। तो आप उनको यूज़ कीजिए, उनमें ये पौधे लगाएँ, उसमें बहुत बढ़िया तरीके से आपके जो Croton के प्लांट है या कोई भी प्लांट है अच्छे तरीके से ग्रो करेंगे। और ये दोस्तों हमारे पास है फोर इंची के पॉट में लगा हुआ रिबन ग्रास। ये दोस्तों प्रोपेगेशन की थी मैंने और अभी आप देख सकते हो केवल बीस दिनों में ही इसकी ग्रोथ है दोबारा से शुरू हो गई है। मैंने सिर्फ एक पौधा लगाया था, नीचे से और कई सारे पौधे के बनने शुरू हो गए हैं। तो इस पौधे को भी आप लगा सकते हैं बहुत ही कम मिट्टी में। एक्चुअली मेरे पास जब मैंने इसको लगाया था मिट्टी बहुत कम थी, तो मैंने सिर्फ आधा ही गमला मिट्टी से भरा हुआ है। फिर भी आप देख सकते हो इसकी ग्रोथ में मुझे ऐसी कोई भी कमी दिखाई नहीं दे रही। तो इसको भी आप कम जगह में कम मिट्टी में लगा सकते हैं।
यह है दोस्तों हमारे पास अगला पौधा, इसका नाम है ड्रेसिना मिल्की वे। इसकी भी बहुत बढ़िया तरीके से ग्रोथ हो रही है, जैसे आप देख सकते हैं। इसमें वेरिएशन बहुत बढ़िया है, जैसे जो इसके पत्ते हैं उसमें ग्रीन और वाइट कलर है और बीच में इसके डॉट्स भी हैं। तो इस पौधे को मैंने अभी केवल एक महीने पहले ही ऐड किया है और इसकी ग्रोथ बहुत बढ़िया तरीके से होनी शुरू हो गई है, जैसे आप देख सकते हैं। सिर्फ चार या पाँच इंची के गमले में मैंने इसको लगाया हुआ है। अगर आप इस पौधे को लेते हैं तो आप बहुत Small Pots में इसको भी लगा सकते हैं। तो मिट्टी के लिए मैंने हमेशा इसके लिए पोरस मिट्टी ही चुनी है। जो भी मैं नए प्लांट्स, Indoor Plants लेता हूँ जिसमें सैंड जो है आपको कम से कम फोर्टी टू फिफ्टी परसेंट रखना ज़रूरी है। ये दोस्तों हमारे पास है अगला पौधा, इसका नाम है पोथोस या फिर आप मनी प्लांट जो हम लोकल भाषा में कहते हैं, जो इसकी एक वैरायटी रहती है। और ये दोस्तों आप देख सकते हो अलग-अलग जो वैरायटीज़ हैं, ये सिर्फ मैंने प्रोपेगेशन करी है। मेरे पास जो पौधे हैं वो लास्ट ईयर से बहुत ज़्यादा ओवरग्रोन हो रखे थे और जिस वजह से जो उनके पत्ते छोटे होने लगे थे, तो मैंने उनकी प्रूनिंग कर दी थी। और प्रूनिंग करके जो भी मेरे पास कटिंग्स वगैरह बनी थी तो मैंने फाइव इंचज़ के पॉट में उनको प्रोपेगेशन के लिए लगा रखा है। ऐसे ही दोस्तों ये मेरे पास फाइलोडेंड्रन की वैरायटी है जो बहुत बढ़िया तरीके से ग्रो हो रही है। ऐसी बहुत सारी वैरायटीज़ हैं, enjoy pothos, golden pothos, marble queen, सभी को फाइव इंचज़ के पॉट में प्रोपेगेट कर सकते हैं। ये दोस्तों हमारे पास है Aglonema. ये बहुत बढ़िया एक इंडोर प्लांट भी माना जाता है और अलग-अलग रंगों में इसके जो लीव्स आते हैं और स्ट्रक्चर भी, शेप भी अलग-अलग होती है काफ़ी जो वैरायटीज़ की। और ये भी मैंने फाइव इंचज़ के पॉट में लगा रखे हैं। एक्चुअली हुआ क्या था, जो ये वाले मेरे प्लांट्स थे ये पहले सात इंची के गमले में थे जिनमें ये रॉट होने शुरू हो गए थे, तो मैंने इनको ट्रांसप्लांट किया छोटे गमले में, जिसकी वजह से ये बहुत बढ़िया तरीके से भी ग्रोथ कर रहे हैं। अभी जैसे न्यू लीफ अगर आप देख सकते हैं निकल रहे हैं दोनों के, तो मुझे ये हो गया कि इनकी ग्रोथ होनी शुरू हो गई है। तो Small Pots में ये अच्छे से चलते हैं। ये हमारे पास है Caladium प्लांट। Caladium में दोस्तों बहुत सारी वैरायटीज़ आती हैं, कुछ थाई वैरायटीज़ रहती हैं और कुछ हमारे इंडियन ग्रोन वैरायटीज़ रहती हैं जिसमें बहुत बड़े पत्ते होते हैं। तो इन सभी को भी आप Small Pots में लगा सकते हैं। जैसे आप ये वाइट Caladium देख सकते हो, इनके जो पत्ते हैं वो बहुत बड़े हैं और केवल फाइव इंचज़ के पॉट में लगे हुए हैं। ये ज़रूरी है जब भी आपका पौधा मल्टी शूट निकालता है, एक से ज़्यादा शूट्स होती हैं, उनको अलग कर दीजिए, जिसके साथ एक ही गमले में सिर्फ एक ही शूट को ज़्यादा से न्यूट्रिशन मिले, जिसके साथ ये बड़े पत्ते निकालेगा। अदरवाइज़ आप देखेंगे आपके पौधे के जो पत्ते हैं उनका साइज़ छोटा होना शुरू हो जाएगा, जैसे आप इस पौधे में देख सकते हो। तो इनको डिवाइड कर लीजिए, पर फिर भी ये फाइव इंचज़ के पॉट में बहुत बढ़िया तरीके से ग्रो करेंगे। ये दोस्तों हमारे पास है कलेथिया। कलेथियास में बहुत सारी वैरायटीज़ रहती हैं। मैंने करीब एक डेढ़ साल पहले सभी वैरायटीज़ जो भी रहती हैं मैंने ऐड करके देखी थी, पर मेरे यहाँ पे अच्छे तरीके से नहीं चली। केवल ये एक वैरायटी इस पर मैंने मंगवाई थी दोबारा से ट्राई करने के लिए, ये बहुत बढ़िया तरीके से ग्रो कर रही है। कलेथियास को बहुत ज़्यादा ह्यूमिडिटी चाहिए रहती है। जब भी हमारे यहाँ पे टेम्परेचर में चेंज आता है, सडन चेंज ये झेल नहीं पाते हैं, उसमें ये ख़राब हो जाते हैं, इनके पत्ते सूखने शुरू हो जाते हैं। पर ये जो दोस्तों कलेथिया है ये सिर्फ बहुत बढ़िया तरीके से ग्रो कर रहा है। सिर्फ एटी रुपीज़ का मैंने लिया था और इसकी जो ग्रोथ है इस पॉट में अच्छे से हो रही है। तो आप Small Pots में इन पौधों को भी लगा सकते हैं।
यह है दोस्तों हमारे पास सक्यूलेंट। सक्यूलेंट में भी बहुत सारी वैरायटीज़ रहती हैं। आप हर एक वैरायटी को फाइव इंचज़ के पॉट में लगाएंगे तो अच्छे तरीके से चलेगा। इनके लिए आइडियल साइज़ यही है थ्री टू फाइव इंचज़ का पॉट। और ये जो वैरायटी है सीडम की वैरायटी है, जो मेरे पास एक से डेढ़ साल पुराना पौधा है वो अभी तक चल रहा है। चाहे जितनी मर्जी बारिश आती है, इसको थोड़ा बहुत पानी भी काफ़ी बार ज़्यादा पड़ जाता है, फिर भी ये पौधा कभी भी हमारे यहाँ पे रॉट नहीं हुआ है। मैंने बहुत सारी वैरायटीज़ लगा के देखी हैं, उनमें से चार पांच ऐसी वैरायटीज़ हैं जो बहुत बढ़िया तरीके से हमारे यहाँ पे ग्रो करती हैं, जिसके बारे में मैं वीडियो ज़रूर बनाऊंगा। तो आप इस पौधे को भी लगा सकते हैं, Small Pots में अच्छे से चलते हैं। और ये दोस्तों हमारे पास है फिटूनिया या नव प्लांट, ये भी बहुत अच्छे तरीके से Small Pots में चलते हैं। मैं इनको लेकर ही इसीलिए आया था क्योंकि कुछ जगह पे मैं इकट्ठे पौधे रखना चाहता था जहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा पौधे हो सके Small Pots में, तो उनमें से मैंने इन पौधों को भी चूज़ किया था। और ये बहुत बढ़िया तरीके से हमारे यहाँ पे ग्रो कर रहे हैं। ये सिर्फ पानी को लेके बहुत सेंसिटिव है, अगर आप पानी छोड़ दोगे एक दो दिन के लिए ये पौधा बिल्कुल ख़राब हो सकता है। तो पानी इनको टाइम टू टाइम चाहिए और इसमें ग्रोथ बहुत बढ़िया तरीके से होती है। जब भी आप इसकी मिट्टी बनाते हैं याद रखें पोरस होनी चाहिए, जिसमें आप कोको चिप्स भी ऐड कर सकते हैं, कोको पीट या फिर पीट मॉस का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके साथ इसकी जो ग्रोथ है अच्छे तरीके से आपको देखने को मिलेगी और ये कटिंग से आसानी से प्रोपेगेट होता है। ये दोस्तों हमारे पास है अगला पौधा, इसका नाम है वेंडरिंग ज्यू। इसमें बहुत सारी वैरायटीज़ आ जाती हैं। मैंने अपनी लास्ट वीडियोस में भी बहुत बारी आपको दिखाया है ये पौधा। और ये दोस्तों जो वैरायटी है वेरीगेटेड वाली है और इसको कटिंग के द्वारा बहुत आसानी से ग्रो किया जा सकता है। ये पाँच इंच के गमले में मेरे यहाँ पे दो साल से लगी हुई है और वैरायटी में मैं एक बार इस पौधे में प्रूनिंग ज़रूर करता हूँ, जिसके साथ ये और ज़्यादा बुशी होता है और इसकी जो न्यू फॉइलेज होती है, ग्रोथ होती है, वो बहुत अच्छे तरीके से आती है। ये एक और वैरायटी है इसमें ही वेंडरिंग ज्यू की, आप देख सकते हैं वाइट और ग्रीन कलर है इसमें भी। इसके जो पत्ते हैं बड़े आते हैं, जो पहले आपको प्लांट दिखाया उसके स्मॉल लीव्स आते हैं, पर वेरिएशन सबसे अलग रहती है। ये दोस्तों हमारे पास है अगला पौधा, इसका नाम है सिंगोनियम। सिंगोनियम में भी बहुत बढ़िया तरीके से ग्रोथ हो सकती है और ये मेरे पास है औरिया सिंगोनियम। ये थोड़ा सा कॉस्टली आता है और बहुत ज़्यादा डिमांड में रहता है ये प्लांट। इसको मैंने लगाया हुआ है और प्रोपेगेशन भी करी थी, नीचे से आप देख सकते हो ह्यूमिडिटी आसपास होने की वजह से इसकी जो आसपास से नोड्स में से रूट्स भी निकलनी शुरू हो गई है, जिससे हमें पता चलता है कि प्रोपगेशन के लिए अभी प्लांट रेडी है। ऐसे ही मेरे पास ये वाला प्लांट है, ये पिंक सिंगोनियम है, इनको भी मैंने लगाया हुआ है। तो सिंगोनियम भी एक ऐसा प्लांट है जिसको आप Small Pots में लगा सकते हो, खाली डिब्बों में, कंटेनर्स में जो आपके पास किचन में इस्तेमाल होते हैं उनमें भी आप लगा सकते हैं। ये बहुत ही हार्डी प्लांट माना जाता है, तो इसको भी आप ज़रूर लगाएँ। तो दोस्तों ऐसे ही बहुत सारे पौधे रहते हैं जिनमें से मैंने कुछ पौधे आपको आज दिखाए हैं। I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और वीडियो को एंड करेंगे ये सभी अडेनियम के प्लांट्स के साथ जो अभी एक एक करके सभी खिल रहे हैं। इसके अलावा दोस्तों अगर आपको कोई और पौधे के बारे में जानकारी चाहिए आप मुझे कमेंट में बता सकते हैं। और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए और शेयर एंड वीडियो को लाइक भी ज़रूर करिएगा और कमेंट में बताइएगा कौन सा पौधा सबसे बढ़िया लगा जो आप अपने गार्डन में लगाते हो। Thank you for watching.